हेलो स्टूडेंट्स एमओएस क्लासेस में आज हम पाठ नौ का अभ्यास कार्य कंप्लीट करेंगे, जो कि Sanskrit की बुक का पाठ नौ है। इस पाठ में हमने पढ़ा था कि जो एक छोटी बच्ची थी आठ साल की, उसको पढ़ने के लिए स्कूल के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई थी कि उसकी वो एक गरीब परिवार से थे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है उच्चारण कुरुत, यानी कि उच्चारण करो, आपको बोलना है, प्रोनाउंस करना है, जो कि आप बुक में देख के भी बोल सकते हैं। तो इसमें कुछ ऐसा रिटर्न वर्क करने के लिए नहीं है। जैसे अग्रिम दिने षड्वादने अष्टवर्ष देशिया अनुगृह्णातु, इस प्रकार से आपको शब्दों को उच्चारण करना है। अगला प्रश्न है एक पदेन उत्तराणि लिखत। जैसे कि मैं बताती हूँ, एक पदेन के जो उत्तर होते हैं वो वन वर्ड में दिए जाते हैं। गिरिजाया गृह सेविकाया नाम किमासीत, उत्तर क्या है? दर्शना। गिरिजा की जो गृह सेविका थी उसका नाम क्या था? दर्शना। दर्शनाया पुत्री कति वर्षया आसीत, उसकी पुत्री कितने साल की थी? अष्टवर्षीया। अद्यतवे शिक्षा अस्माकं कीदृश अधिकार, आज हमारा जो आज के समय में शिक्षा हमारा कैसा अधिकार है? मौलिक अधिकार है। तो हमने यहाँ लिख दिया मौलिकः, या फिर आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं मौलिकः अधिकारः, तब भी ठीक है। अगला प्रश्न है दर्शनायाः पुत्री कथम नृत्यति, उसकी जो दर्शना की पुत्री थी वो कैसे नृत्य कर रही थी? करतल वादनम सहितम, ताली बजाते हुए नृत्य कर रही थी। अगला प्रश्न है तीन, प्रश्न नंबर तीन, पूर्ण वाक्येन उत्तरत। अब यहाँ पर वन वर्ड में नहीं, पूरे वाक्य में उत्तर देना है। अष्ट वर्ष देशिया दर्शनाया पुत्री किम समर्था आसीत, जो उसकी आठ वर्ष की पुत्री थी वो क्या मतलब किस चीज़ में असमर्थ थी? तो अष्टवर्ष देशिया दर्शनाया पुत्री एकस्य असमर्थ नहीं, किस काम को करने में समर्थ थी? तो वो एक घर का पूरा काम करने के लिए समर्थ थी, एक घर पे पूरे घर का काम करती थी, उसकी माँ ने बताया था। तो उत्तर है अष्टवर्ष देशिया दर्शनाया पुत्री एकस्य संपूर्णस्य गृहस्य कार्यं कर्तुं समर्थासीत्। प्रश्न नंबर दो, दर्शना कति गृहाणां कार्यं करोति स्म, जो दर्शना थी वो कितने घर में काम करती थी? तो उत्तर है दर्शना पंचानाम षणानाम वा गृहाणां कार्यं करोति स्म। या फिर आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं, जैसे बुक में दिया होता, बुक में क्या दिया हुआ था, पंच षड गृहाणाम, तो आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट करके ये दिखा रही हूँ कि आप यहाँ से पंच षड गृहाणाम, पंच षड को आप यहाँ पे इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे कि पंच और षड आप यहाँ लिख सकते हैं, पंच षड, और इसके साथ गृहाणाम ये आपको लगाना है, तो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। और जैसे यहाँ लिखा हुआ है पंचानाम षडानाम वा गृहाणाम कार्यम करोति स्म, इस प्रकार से ये उत्तर है। अगला है मालिनी स्वप्रतिवेशिनीं प्रति किम कथयति। जो मालिनी थी वो अपनी जो मालिनी थी वो क्या किसको भेजने के लिए कहती है? तो उत्तर है मालिनी स्वप्रतिवेशिनीं प्रति कार्य कार्यार्थम कस्याश्चित् महिला सहायिकाया वार्तां कथयति। किसी महिला हेल्पर को काम के लिए भेजने के लिए वो उसने बोला था। अद्यतवे छात्रा विद्यालय किम किम निःशुल्कं प्राप्नुवन्ति। आज के समय में जो छात्र है वो क्या क्या फ्री निःशुल्क प्राप्त करते हैं? तो उत्तर है अद्यतवे छात्रा विद्यालय निःशुल्कं गणवेशं पुस्तकानि पुस्तकस्यूतं पादत्राणां मध्याह्न भोजनं छात्रवृत्तिं च प्राप्नुवन्ति। इतनी चीज़ें प्राप्त करते हैं स्कूल से। प्रश्न नंबर चार, रेखांकित पदम आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। यहाँ जो रेखांकित शब्द दिए गए हैं इनको देखते हुए आपको क्या करना है, प्रश्न निर्माण करना है। जैसे कि यहाँ पर जैसे आप ख में देख रहे हैं अंडरलाइन किया हुआ है और पीछे क्या दिया हुआ है, पूर्ण विराम लगाया हुआ है, तो ये नॉर्मल सेंटेंस है। यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर भी पूर्ण विराम आ जाएगा। तो इस प्रकार से अब यहाँ उत्तर में देखेंगे कि जितने भी जो अंडरलाइन वर्ड थे उनको हटा के उनकी जगह पे प्रश्नवाचक शब्द हमने जोड़ दिए, जैसे का द्वारम उद्घाटयति और प्रश्नवाचक चिन्ह, शिक्षा केषां मौलिक अधिकार फिर प्रश्नवाचक चिन्ह, दर्शना आश्चर्येण काम पश्यति। तो ये का, केशाम और काम इस प्रकार से जो लिखा है ये प्रश्न बनाने के लिए हमने शब्द का किम शब्द का प्रयोग किया है। दर्शना आश्चर्येण काम पश्यति, दर्शना तस्या पुत्री च मिलित्वा कस्य भरण पोषणं कर्तुं स्म।
ये हो गया प्रश्न निर्माण। प्रश्न नंबर पाँच है संधि विच्छेदम पूरयत। संधि विच्छेद करना है, जैसे ग्रामम प्लस प्रति, कार्य जमा अर्थम, करिष्यति जमा एषा, स्व जमा उदरपूर्ति, अपि जमा एवं। तो यहाँ पे स्टूडेंट मैंने प्रश्न नहीं दिया है, सीधा उत्तर या मतलब सॉल्व करके इसमें यहाँ पर आपको दे दिया गया है। अब है प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः में पूछा गया है समानार्थक पदानी मेलयत, समान अर्थ वाले पदों का मेल करना है। तो यहाँ उत्तर में सही समान अर्थ वाले शब्द लिखे, जैसे आश्चर्येण का मतलब होता है जैसे आश्चर्य करना, विस्मयेन, विस्मयेन का मतलब भी आश्चर्य करना, उल्लासेन का मतलब खुश होना, प्रसन्नतया का मतलब भी खुश होना है, परिवारस्य और कुटुंबस्य, अध्ययनस्य पठनस्य, कालः समय, सबका मतलब एक है। इसका एक अ भाग था, अब इसका दूसरा है आ भाग। आ भाग में है क्रेतुम विक्रेतुम। क्रेतुम का मतलब ये है क्रेतुम और विक्रेतुम। जो क्रेतुम का अर्थ होता है खरीदने के लिए और विक्रेतुम का मतलब है बेचने के लिए। यहाँ पर उसका विलोम कर दिया गया है, उल्टा अर्थ कर दिया गया है। और श्व का मतलब होता है कल और ह्य का मतलब होता है कि बीता हुआ कल। अब है यहाँ पर श्व का मतलब, श्व का मतलब मैंने आपको बता दिया है। ग्रामम नगरम, गांव नगर, समीपस्थ दूरस्थ, पास दूर, पृच्छति कथयति पूछती पूछता है कहता है। अगला प्रश्न है सात, विशेषण पदैः सह विशेष्य पदानि योजयत। विशेषण के साथ विशेष्य पदों को जोड़ना है। सर्वेषां बालकानां मौलिकः अधिकारः एषा अल्पवयस्का सर्वकार्यं विद्यालयं समीपस्थे विद्यालय। तो स्टूडेंट्स बुक में ये समीपस्थे नहीं है, बुक में ये समीपस्य दिया हुआ है, लेकिन यहाँ आपको करेक्ट करके दे दिया है। सर्वासाम बालिकानां निःशुल्कम गणवेशम। तो ये मैंने यहाँ पर आपको डायरेक्ट उत्तर आपको विशेषण और विशेष्य का यहाँ पर दे दिया है, और जो बुक में दिया हुआ था, जो मिक्स करके दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे सही के साथ, सही विशेषण के साथ सही विशेष्य ऐड करके आपको दे दिया गया है। तो ये है इस पाठ का अभ्यास कार्य, पाठ नंबर जो हमने नाइन कंप्लीट किया था, पार्ट नाइन का अभ्यास कार्य है। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए चैप्टर के साथ। तो आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं। तब तक के लिए बाय बाय।